हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study forty one D channel में। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे आपको आर्ट से संबंधित सभी एग्ज़ाम्स के लिए आपको सामग्री उपलब्ध करवाते उपलब्ध करवाते हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि हमारे चैनल को लाइक एवं शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन अवश्य प्रेस करें इसी प्रकार के वीडियोज़ पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं, हम आते हैं अपने पॉइंट पे। तो गांधार कला, तो फ्रेंड्स जो है ये गांधार कला जो है एक बहुत ही प्रसिद्ध कला के रूप में जानी जाती है और इसे कुषाण वंश यानी जो है कुषाण के द्वारा शुरुआत की गई थी, जिसके पिता का नाम कुजुल कडफिसस था। तो ये जो है लगभग पहली शताब्दी से शुरुआत मानी जाती है और यहाँ पे अधिकतम जो है मूर्तियों का ही निर्माण हुआ है। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो गांधार कला एक प्रसिद्ध प्राचीन भारतीय कला है और इस कला का उल्लेख वैदिक तथा बाद के संस्कृत साहित्य में भी मिलता है। तो फ्रेंड्स ध्यान देना है यहाँ पे, देखिए गांधार कला जो है, गांधार कला ऑप्शन यहाँ पे बनता है। गांधार कला कहाँ की है? तो ये आपकी भारतीय है कला और इसका उल्लेख पूछा जाए कहाँ मिलता है तो वैदिक, तो इस कला का उल्लेख वैदिक तथा बाद के संस्कृत के साहित्यों में भी मिलता है। सामान्यतः गांधार शैली की मूर्तियों का समय पहली सदी ईस्वी से चौथी सदी ईस्वी के मध्य, ईस्वी के मध्य का है। इस शैली की श्रेष्ठतम रचनाएँ पचास ईस्वी से डेढ़ सौ ईस्वी के मध्य की मानी जाती, मानी जा सकती हैं। और गांधार कला जो है इसकी विषय वस्तु भारतीय थी। फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ही ध्यान से ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो चुका है। आपके टीजीटी पीजीटी में भी गांधार कला जो थी उसके विषय जो थे, तो गांधार कला की विषय वस्तु भारतीय थी, परंतु कला शैली यूनानी और रोमन थी। तो इसलिए गांधार कला को ग्रीको रोमन या ग्रीको बुद्धिस्ट या हिंदू यूनानी कला भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ध्यानपूर्वक एक बार फिर से हम यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं, ध्यान दीजिए। गांधार कला की जो विषय वस्तु थी वो तो भारतीय थी, परंतु कला जो थी, कला की शैली यूनानी और रोमन, यानी कला पर जो है प्रभाव जो था वो यूनानी और रोमन था, इसलिए इसलिए गांधार शैली, इसलिए गांधार कला को ग्रीको रोमन या ग्रीको बुद्धिस्ट या हिंदू यूनानी कला भी कहा जाता है। तो यहाँ से दो तीन प्रश्न आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट बन रहे हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट आगे देखते हैं ग्रीको सॉरी इसके प्रमुख केंद्र जो थे वो कौन-कौन थे या यदि पूछा जाता है तो इसके प्रमुख केंद्र जलालाबाद, हड्डा, बमियान, स्वात घाटी और पेशावर थे। तो फ्रेंड्स इस कला में पहली बार बुद्ध की सुंदर मूर्तियाँ बनाई गई थी, यानी जो देखिए गांधार कला के समकालीन ही मथुरा कला भी मानी जाती है, लेकिन दोनों कलाओं में बुद्ध के रूप में, में अंतर है। तो इस कला में पहली बार बुद्ध की मूर्तियाँ बनाई गईं। इनके निर्माण में सफ़ेद और काले रंग के पत्थर का व्यवहार किया गया। मतलब जो पहली बार बुद्ध की मूर्तियाँ बनाई गईं उनमें सामग्री के रूप में क्या लगा, तो सफ़ेद और काले रंग का जो है पत्थर का प्रयोग हुआ है। तो फ्रेंड्स गांधार कला को महायान धर्म के विकास से प्रोत्साहन मिला। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताना चाहेंगे कि जो बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म मुख्य रूप से दो भागों में बढ़ गया था, एक था महायान और एक था बौद्धयान। तो यहाँ पे बताया गया आपका मतलब ये जो गांधार कला है ये महाधर्म के विकास से इसको प्रोत्साहन मिला, यानी महायान के द्वारा इसका विकास हुआ। तो इसकी मूर्तियों में मांसपेशियाँ जो है वो स्पष्ट झलकती हैं और वस्त्रों की सलवटें साफ दिखाई देती हैं। इस शैली की शिल्पियों द्वारा वास्तविकता पर कम ध्यान देते हुए बाह्य सौंदर्य को मूर्त रूप देने का प्रयास किया गया। तो फ्रेंड्स इसकी मूर्तियाँ, इसकी मूर्तियों में भगवान बुद्ध को यूनानी देवता अपोलो की भांति बनाया गया है।
तो फ्रेंड्स, इस शैली से आपकी लगभग 10 से 15 क्वेश्चन बन रहे हैं, तो इसे आपको केयरफुली इसे लर्न कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। तो हमारे चैनल को लाइक एवं शेयर अवश्य, सॉरी हमारे वीडियो को लाइक एवं शेयर अवश्य करें। तो फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।